Team India के ऑलराउंडर ravindra jadeja की कार की ठोकर से स्कूटर सवार एक लड़की घायल हो गई। गुजरात के जामनगर में हुए इस हादसे के बाद jadeja खुद उस लड़की को एम्बुलेंस से लेकर एक निजी अस्पताल में पहुंचे, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उसे छुट्टी दे दी गई है। बताया जा रहा है कि ravindra jadeja जामनगर में जॉगर्स पार्क इलाके के पार्क कॉलोनी सोसाइटी में रहते हैं। पत्नी रिवाबा के साथ अपनी Audi car में निकले थे। घर के पास ही jadeja की कार से एक स्कूटर सवार लड़की को ठोकर लग गई। ठोकर लगने के बाद लड़की का संतुलन बिगड़ गया और वो सड़क पर गिर पड़ी। हादसे के तुरंत बाद ravindra jadeja और उनकी पत्नी कार से निकले और लड़की को पकड़कर सड़क के किनारे बिठाया। इसके बाद उन्होंने एक सौ आठ नंबर एम्बुलेंस सेवा को कॉल करके बुलाया। दोनों उस लड़की को लेकर निजी अस्पताल पहुंचे। डॉक्टरों ने बताया कि लड़की के पैर और हाथ में मामूली चोट आई है। प्राथमिक उपचार के बाद उसे छुट्टी दे दी गई है। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि jadeja की कार के पिछले हिस्से से लड़की के स्कूटर में ठोकर लगी। मालूम हो कि हादसे में घायल लड़की का नाम प्रीति शर्मा है और वो जामनगर के विद्यासागर इन्फोटेक में पढ़ाई कर रही है। ravindra jadeja को उनके ससुर ने एक करोड़ रुपए की Audi Q seven four five gift की है। शादी से पहले उनके ससुर हरदेव सिंह ने उन्हें ये बेशकीमती कार गिफ्ट की थी। लग्जरी कार गिफ्ट में मिलने के बाद jadeja ने चुटकीले अंदाज में कहा था कि ऐसे ससुर सभी को मिलने चाहिए।